बिहार के आठ सीटों पर मतदान जारी है और मतदान जिस तरीके से हो रहा है गठ बंदन के उमिद्वारों का मनोवल पुरी तरीके से डाउन है कारकाट लोग सबाच्छेत्र की बात करेंगे जहापर उपेंद्र कुश्वाहा और राजाराम सिंग को निर्दलिय उमिद्वार जो है वो धूल चटा रहा है निर्दलिय उमिद्वार राजाराम सिंग और उपेंद्र कुश्वाहा के लिए मुश्किले खड़ी कर रहा है व कुश्वाह का वोट किदर जाएगा, यादो का वोट किदर जाएगा, पास्वान का वोट किदर जाएगा, युवा का वोट किदर जाएगा, बुजूर्ग का वोट किदर जाएगा, महिलाओं का वोट किदर जाएगा, पूरा मामला सेट है, देखें कारा काट लोग सबैचे की बुजूर्गों के जुबान पर था कि पाउन सिंग को वोट करना है इसके लिए ये भी था कि पाउन सिंग नए उमिद्वार है विरोध प्रतिशत बिलकुल जीरो उपेंद्र कुष्वाह का विरोध प्रतिशत असी प्रतिशत राजाराम सिंग का विरोध प्रतिशत लग यह सही नहीं है फिर भी लोग करते हैं लोग जताते हैं कि हम वोट कर रहे हम कैची को वोट कर रहे हैं पाउन सिंग को वोट कर रहे हैं उस अधार कर अगर देखा जाए तो अभी पाउन सिंग सबसे आगे चल रहे हैं वहां के लोगों से जब हमने बात की वहां के अस्थानि कि महाल देखकर जनता अपना मन बदलती है, अन्तिन दिन या फिर मतदान की दिन देखा जाता है महाल किसका है, तो उसी को लोग वोट डाल देते हैं, सौ में से तीस प्रतिशत लोग ऐसा करते हैं कि हवा का रुख देखते हुए अपना मतदान करते हैं, 10 परतिशत लोग ऐसे होते हैं जो कि EBM को देखकर मतदान करते हैं और उसके बाल जो 60 परतिशत लोग होते हैं वो सोच समझ कर मतदान करते हैं और वो 60 परतिशत लोग अब पूरा सोच चुके हैं 10 परतिशत लोग EVM को जो देखकर वोट कर रहे हैं, उसमें से 3 से 4 परतिशत लोग पौन सिंग को वोट कर रहे हैं, 30 परतिशत लोग जो हवा के तरफ बह रहे हैं, उसमें से आधे लोग पौन सिंग को वोट कर रहे हैं, महाल पूरा सेठ हो चुका है, अब देखने वाली बा वोट आता है, या फिर वो चुनाव जीत जाते हैं, तो पेंद्र कुश्वाह का राजनितिक कैरियर क्या होगा, क्या राजनितिक कैरियर दाव पर लग जाएगा, क्योंकि लोग तो ये कहेगा, कि एक भोजपूरी का अभिनेता आया और बड़े राजनितिक धूरंदर को और आज गर्मी भी बहुत कम है, धूप भी थोड़ा कम निकला हुआ है, लोग बूत पर जा रहे हैं, और चरबड कर हिस्सा ले रहे हैं, और अपना-पना मत दे रहे हैं, अब आगे देखिए क्या होगा, बहराल इस खबर में इतना ही बनेरा महार साथ और देखते रहें, दे इंडा टॉप.